दवार का सेक्टर आठ बागडोला गाउ में ग्यान सागर इसकूल के डारेक्टर विनोद कुमार यादव ने आज जरूरत बंद लोगों को हजारों कंबल वित्रन किये वहीं छोटे बच्चों को भी ठंड के कपड़े वित्रन किये हम आपको बताते चले विनोद कुमार यादव आम आदमी पाल्टी से भी जुड़े हुए हैं और सामाजी कारिया करते रहते हैं आज लगबग हजारों लोगों को उन्होंने गरम कंबल वित्रन किये आईए हम यादव का क्या कुछ कहना से जादा लोग यहां साढ़े-4 सो लोग मौजूद थे बच्चे भी सामिल थे इसमें उनके विए बच्चों के लिए हमने ट्रेक सूट की वश्ता करी थी तो बच्चों को गरम ट्रेक सूट हमने किया है कि ज्यांसागर पब्लिक स्कूल पीव लोग राजनेगर है जिसने स्कूल के नाम से आप चेर में हैं स्कूल के फिर वी एक समाथ सिवा करते हैं मैं देख रहता है हाज आरू की संख्या में लोग आए छोटे बच्चों को भी हमें आपने यूनिफॉर्म टाइप की दी क्या कहीं है किस तरह का संदेश देना चाहे या कोई राजनीती मैटर क देखिए वैसे तो मैं आदनी पार्टी का नेता भी हूं लेकिन हमने यहां कोई नहीं लगाया था आज हमने केवल यह प्रोपकार के रूप में यह कारिये किया था और हमने देखा कि हम पेरेंट्स को तो कंबल दे देंगे लेकिन बच्चों के लिए क्या करेंगे इसलिए हमने तकरीबन साड़े चार सो कंबल बाटे हैं और उनके साथ में जो बच्चे आये को हचारों के संख्या में थे एक दो दो बच्चे सब के साथ थे तो उनके लिए हमने गरम ट्रेक सूट का इंध्याम किया था ताकि बच्चों को भी मिले और इसमें कोई किसी प्रकार की इसमें केरी राज्मीती नहीं है यह बिल्कुल समाज सेवा काम है करते हैं समाजम्रकार काम मैं दो यह कहूंगा कि ऐसे कमी लोग होते हैं जो इस तरीके से परोपकार कार करते हैं आधनिये ये हमारे विनोद यादव जी इनों ने वास्तम में ये गरीब लोगों और जरुवत मंद लोगों के लिए जो आज ये परोपकार का कार किया है इसके लिए मैं इनको धन्वाद करता हूँ और इनकी पूरी कमेटी के लिए धन्वाद करता कि ऐसे लोग जब समाज में रहते हैं, तो समाज का जो हमारा ऐसा कोई जरुवत मन तबका रहता है, वो यह महसूस ना करें, कि हमारा कोई है ही नहीं, तो परमपिता परमात्मात सबका है, तो इनोंने इस कारी को किया है, यह मैंने अपनी आखों से देखा और आसीरवात देत वे नोने पैर चू करके ब्रद लोगों के पैर चू करके कम्बल वाटें इसमें कोई राजनीतिक करण नहीं है इसमें इनकी ये परोपकार की भावना है अजया